नमस्कार। हो दर्द हो तो हो, दवा हो, दुआ हो, पुरसा हाल हो, इंसान की इंसानियत की देखभाल हो, कुदरत की ज़िंदगी से अब रार ना बढ़े, कर जाएंगे कुछ ऐसा जो बेमिसाल हो। नमस्कार। चलिए ज़िंदगी की तरफ एक कदम और बढ़ाते हैं और जानते हैं कि कोरोना की अभी क्या स्थितियां हैं और हमारे मन मस्तिष्क को उसने कितना आघात पहुंचाया है। हमसे अपनी जानकारी को साझा करने के लिए एक बार फिर हमारे साथ हैं शहर के और देश के जाने माने न्यूरो चिकित्सक डॉक्टर वी एन मिश्रा। तो आपसे भी करवाते हैं उनकी मुलाकात। डॉक्टर साहब, हमारे कार्यक्रम में आपको बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और अभी जो स्थितियां हैं कोरोना को लेकर के, वो आपके नज़रिए से क्या है?
कोरोना, जैसा हम सब जानते हैं कि अपने देश में दूसरी लहर अब ढलान पर है। कई शहरों में केसेस काफ़ी कम हो रहे हैं, लेकिन महानगरों में भी केसेस काफ़ी हैं।
जी। जी।
जिस तरह हम ढलान की बात करते हैं, उसी तरह हम लोग साथ में वैक्सीनेशन की बात भी कर लें कि वैक्सीनेशन भी काफ़ी बढ़िया ड्राइव इसमें चल रहा है।
जी।
भारत सरकार ने और प्रदेश के सरकारों ने एक तरीके से बीड़ा उठाया है कि दिसंबर तक मैक्सिमम वैक्सीनेशन कर देंगे।
हम्म, हम्म।
जो तीसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात आपके साथ ये मैं शेयर करना चाहता हूँ कि अब जो लोगों की जिम्मेदारी है कि कोविड बिहेवियर, जो सामाजिक दूरी बना के रखना, मास्क पहनना और नियमित रूप से हाथ धोना, ये तीन चीज़ें अगर आ, समाज के लोग इसको फॉलो करें तो निश्चित तौर से अगला वेव नहीं आएगा।
जी। जी। बिल्कुल, और ऐसी हमारी भी ईश्वर से प्रार्थना है कि अब ऐसी भयावह स्थितियों का सामना हमें न करना पड़े, लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें भी हैं। तो अगर शर्तों की बात करें तो वो शर्तें क्या-क्या हैं? जैसे वैक्सीनेशन को लेकर के भी अभी कुछ लोग थोड़ा-सा जो है संकोच कर रहे हैं, तो क्या संदेश देंगे आप?
देखिए, दो संदेश बहुत इम्पॉर्टेंट है। पहला संदेश ये है कि वैक्सीनेशन के प्रति लोगों को कोई भी अपने मन में व्यवधान नहीं सोचना चाहिए। लोगों को ये जानना है कि वैक्सीनेशन जिसको लग जाएगा कोरोना वैक्सीनेशन, उसके बाद अगर कोई कोरोना इन्फेक्शन होता है तो उससे उसकी जान नहीं जाएगी।
जी। जी।
वो एक मामूली सर्दी जुकाम या बहुत होगा तो खांसी थोड़ा बुखार होकर रह जाएगा। दूसरा, जो वैक्सीनेशन के प्रति लोगों में एक अंधविश्वास, कई लोग कह रहे हैं कि वैक्सीनेशन के बाद जान चली जाएगी, कोई कह रहे हैं कि हमें कोई दिक्कत हो जाए बाद में और भी तरह के प्रॉब्लम्स, और कोई कह रहा है कि उससे कोरोना ही हो जाए।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो मैं आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि ऐसी कोई बात नहीं है। किसी भी तरीके के वैक्सीनेशन, जो देखिए देश भर में कई वैक्सीन उपलब्ध हैं, कुछ विदे, विदेशी वैक्सीन भी अब आ गए हैं जिनको भारत सरकार ने हम सब के लिए मंगवाया है।
जी।
निसंकोच बगैर किसी लाग लपेट के सब कोई कोविन ऐप में जाइए और अपने नंबर स्लॉट बुकिंग करके वैक्सीन लगवाइए।
जी, बिल्कुल। अब बात इस विषय पे करना चाहेंगे कि पोस्ट कोविड सिंड्रोम जैसी बातें आ रही हैं। अभी जो लोग बीमार पड़े वो उन स्थितियों से उबर नहीं पा रहे हैं, अगर मानसिक स्तर पे बात करें तो हमारे मस्तिष्क पे, मन पे इसका क्या असर पड़ रहा है?
देखिए, एक बीमारी जिसके बारे में आप जिक्र कर रही हैं उसको हम लोग अपनी भाषा में कहते हैं P C N S, post covid neurological syndromes.
जी। ji.
इसमें जैसे किसी के कोविड से ठीक होने के बाद किसी को लकवा हो गया या किसी की आँख की रोशनी कम हो गई या उनके हाथ पैर में झुनझुनी के साथ उनको दिक्कत हो गई, जिसको हम कहते हैं जीवी सिंड्रोम, फिर उनकी रोशनी चली गई।
जी। जी।
तो न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम्स चूँकि काफ़ी डेवलप लोगों में हुए, लेकिन ये इतने भी नहीं हुए कि सब कोई इससे घबराए।
जी।
न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम जिसमें डेवलप हुए हैं उसमें एक चीज़ हम लोगों ने कॉमन देखा, वो ये लोग हैं जो लोग काफ़ी लंबे समय तक जिनको बीमारी रही, जो लोग वृद्ध थे, जिनमें इम्यूनिटी की प्रॉब्लम ज़्यादा थी।
जी।
इसलिए ऐसा नहीं कि सब में दिखेगा, पर हाँ, जैसे कॉमन न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स जैसे भूल भूलने लगना या मन न लगना या किसी को सरदर्द हो गया या किसी को चक्कर आ गया, तो ऐसी चीज़ें अभी कम प्रोपोर्शन में है लेकिन आ रही हैं।
जी। हम्म हम्म। जी।
लेकिन आपके ज़रिए मैं सबसे कहना चाहूँगा, इससे घबराने की बात नहीं है। ये कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिससे जान चली जाए।
जी।
ये सबकी रिकवरी बहुत अच्छी है, इसका ट्रीटमेंट बहुत अच्छा है। केवल आपको करना यह है कि बगैर चिकित्सक से पूछे कोई भी दवा अपने मन से न खाइए और बिना किसी कारण के डरिए मत।
जी।
ये दो बातें मैं आपसे कहना चाहूँगा।
जी। और अभी जो हालात हैं वो काफ़ी बदल गए हैं, लोगों से मिलना-जुलना कम हो गया है, बाहर निकलना, समारोह को अटेंड करना, बच्चों की जो पढ़ाई-लिखाई का पैटर्न है चेंज हो गया है। तो ज़ाहिर सी बात है कि ज़िंदगी पे इसका कुछ ना कुछ असर आ रहा है। आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, समाज के अंदर जो हम लोग जीते हैं तो सामाजिक ताना बाना ही हम लोगों के मस्तिष्क की एक बहुत बड़ी ऊर्जा है।
जी।
इस ऊर्जा को बचाने के लिए अब जैसे हमने कहा कि मास्क सबको लगाइए, सोशली डिस्टेंस जो बिहेवियर है उसको फॉलो करिए, लेकिन मैंने ये थोड़ी ना कहा कि आप अपने घर में इस तरह का व्यवहार करिए या आप अपने मित्रों से जो घर के अंदर जो आपका एक समूह है जिसमें आपको पता है कि हम सब लोग कोरोना या तो नेगेटिव हैं या तो उनको कोई इन्फेक्शन नहीं है, तो आप उनसे एक डिस्टेंस के ज़रिए आप उनसे मिल सकते हैं, उनसे बातचीत कर सकते हैं।
जी। जी।
तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि किसी के दुख में शरीक होना कोई भी विशेषज्ञ मना नहीं किया।
जी।
हमने ये बिहेवियर देखा कि किसी को अगर कोरोना हो गया या ऐसा पता लगा कि इनके परिवार में कोरोना है तो लोग कोसों दूर हट गए, जैसे लगा कि इनको, इनके पास जाने से हमको ऐसी बीमारी लग जाए जिससे हमारी मौत हो जाए।
हम्म, हम्म। जी।
ये बहुत गलत बिहेवियर है। अगर इंसान इंसान के काम नहीं आएगा तो फिर आएगा कौन?
जी, बिल्कुल।
हमने तमाम ऐसे लोगों को देखा है अपने बनारस शहर में, जैसे एक लड़का है अमन कबीर, उसने अपनी लिमिट्स को क्रॉस करके लोगों की हेल्प करना, लोगों की सहायता करना।
जी।
सौरभ मौर्य जो ब्लड डोनेशन ग्रुप चलाते हैं, फिर तो होप टीम जो आपने देखा होगा दिव्यांशु उपाध्याय और संजय जी, ये सारे लोग मिलकर के ये एक एग्जाम्पल सेट करते हैं।
जी। बिल्कुल, जी। हम्म, हम्म।
दूसरी बात, एक जो डिजिटल मीडिया पर एक बहुत अच्छी हेल्पिंग ग्रुप है जिसमें शशांक शेखर जी, अनुपम पांडे जी, अवनिंद्र जी, ये सारे लोग का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इन लोगों ने समाज को दिखाया कि किसी न किसी तरह लोगों की हेल्प करिए, ये अपने शहर में हो रहा है, तो ये एग्जाम्पल है, इसको एग्जाम्पल लेना चाहिए।
जी। जी। जी, बिल्कुल। एक समस्या बुज़ुर्गों के साथ है कि सबसे डरे और सहमे हैं, और तीसरी लहर की अगर बात करें तो बच्चों को लेकर के पेरेंट्स सहमे हुए हैं, बच्चे भी कहीं ना कहीं सशंकित हैं। तो ऐसी स्थितियों में हमारी किस तरीके की तैयारी होनी चाहिए, मानसिक स्तर पर भी और शारीरिक स्तर पर भी?
दूसरी लहर ढलान पर है और ये एक हम लोग की स्टडी है, प्रोफेसर ज्ञानेश्वर चौबे, अभिषेक पाठक और मैं भी उसमें पार्ट हूँ।
जी।
उसमें दिखाया गया कि एंटीबॉडीज़ का पहले वेव के बाद लगभग चार महीने का गैप था, अब एंटीबॉडीज़ लगभग छः महीने आपको प्रोटेक्ट करेंगी।
जी।
ये छः महीने का प्रोटेक्शन मतलब जून से लेकर दिसंबर तक आप अभी एंटीबॉडी से प्रोटेक्टेड हैं।
जी।
इस दौरान भारत सरकार की जो स्कीम है वैक्सीनेशन की, अगर सारे लोग फॉलो करें, अगर अपने आप को कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर लागू करें, तो मुझे लगता है कि तीसरी वेव आएगी ही नहीं।
हम्म, हम्म। जी। जी, क्या बात है।
ये एक ऐसी चीज़ है जो तीसरी वेव के बारे में हम बात कर रहे हैं, अभी काल्पनिक वेव है।
जी।
ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि कई देशों में तीसरी वेव आ गई, लेकिन भारत में मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि are not value, मतलब एक इन्फेक्टेड पर्सन से जो कई लोग इन्फेक्टेड होते हैं वो लगभग दो या तीन रहा, बाकी देशों में सत्रह बीस तक चला गया।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो हमारे यहाँ जो फैलने का क्रम है वो वैसे भी कम है जेनेटिकली।
जी। हम्म, हम्म।
अगर हम बिहेवियर बढ़िया करें और वैक्सीन बढ़िया से लगावें तो मुझे पूरा विश्वास है, इस दूरदर्शन के चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा, मुझे इस बात में कहने कोई गुरेज नहीं है कि तीसरी वेव आएगी ही नहीं।
हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, ऐसी आशा हम भी करते हैं कि अब हमें उन स्थितियों का सामना न करना पड़े। लेकिन अभी भी बहुत सारी बातें हैं जो जाननी और समझनी ज़रूरी है लोगों के लिए। मसलन कि अभी बरसात का मौसम है, ब्लैक फंगस का भी प्रकोप है, ऐसी स्थितियों में ऐसे जो इन्फेक्शन है वो बढ़ जाते हैं, तो इस समय क्या आप मैसेज देना चाहेंगे?
बिना चिकित्सकीय सलाह के कोई दवा न खाएं, स्टेरॉयड का इस्तेमाल तभी करें जब आपको चिकित्सकीय सलाह दी गई हो, वो भी पाँच से सात दिन से ज़्यादा न करें।
जी। जी।
और जिसको डायबिटीज़ है, अगर उसको स्टेरॉयड चल रहा है तो अपने ब्लड शुगर का मैनेजमेंट ज़रूर करावें। इसी से ब्लैक फंगस की एपिडेमिक्स पूरी आ गई है।
जी।
हमने 20 वर्षों में अगर 15 से 20 ब्लैक फंगस देखे होंगे तो इधर तीन महीनों में लगभग 100 से 150 ब्लैक फंगस दिख गए।
जी, निश्चित।
ये इसका भी एक रिसर्च अभी चल रहा है कि आखिर में ऐसे क्यों आए, लेकिन जो सबसे बड़ा कारण दिख रहा है वो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड से या स्टेरॉयड से है।
जी।
तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि किसी को भी दवा बगैर चिकित्सकीय सहायता न लें। दो बातें हैं, अगर कोई कोविड से ठीक हो रहा है, अगर उसके आँख के चारों तरफ लालपन है, सूजन है, रोशनी कम हो रही है, सरदर्द है, तो ब्लैक फंगस की जांच जरूर करावें।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, बिल्कुल।
और अगर किसी को ब्लैक फंगस की जांच में आ रहा है ब्लैक फंगस, तो उसका इलाज घर पर नहीं हो सकता। ये जो एम्फोटेरिसिन इंजेक्शन्स हैं ये हरदम हॉस्पिटल में ही लगाए जाते हैं, क्योंकि इनके लगाने के साथ साथ किडनी और लीवर के फंक्शन भी दिक्कत में आते हैं, उसकी मॉनिटरिंग जरूरी है।
जी। जी, बिल्कुल।
जहाँ तक आपने तीसरी वेव में बच्चों की बात की, तो मैं इसी क्रम में बताना चाहता हूँ कि बच्चों में जो कोरोना का जो डिसऑर्डर या जो रोग देखा गया अभी तक, उसमें यही कहा गया कि जो बच्चे 12 साल से कम हैं उनमें एक तो आपको बहुत लिमिटेड, मतलब एक एंटीबायोटिक्स आपने दे दिया और एक आपने वो बुखार की दवा दे दी, वो अब पूरा रिजीम भारत सरकार ने दिया है।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
रेमडेसिविर 18 साल से कम में देना नहीं है, उनमें भी केवल जो प्रोटोकॉल की दवाइयाँ वही देना है।
जी। हम्म, हम्म।
तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अगर आजकल जैसे आपने देखा होगा भारत सरकार की एक ये भी स्कीम आ गई है कि जिन बच्चों के माता-पिता वैक्सीनेट हो जाएं तो उसमें बच्चों पर रिस्क कम हो रहा है।
जी। जी। जी, बिल्कुल।
तो जल्दी से जल्दी आप लोग वैक्सीन लगवाइए, यही इसका एक बचाव का कारण होने का।
जी, बिल्कुल। और बच्चों की बात जब चल ही रही है तो एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है उनके भविष्य का, उनके करियर का जो है। बच्चे भी तनाव में हैं, कहीं ना कहीं से मिसगाइड भी हो रहे हैं मीडिया के थ्रू, ऑनलाइन क्लासेस पे जब जुड़ रहे हैं वो, तो उसके साथ-साथ और भी बहुत सारी चीज़ों से वो रूबरू हो रहे हैं। ऐसे में गार्जियंस के लिए क्या आप सचेत करने के लिए कहना चाहेंगे?
गार्जियन से मैं कहूँगा कि बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, लेकिन बाकी दिन भर वो घर में ही रह रहे हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है।
जी। हम्म, हम्म।
अगर आपके पास कोई बगल में मैदान हो जहां आप कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर के साथ जा सकते हो, तो बच्चों को ज़रूर फील्ड में ले जाइए, थोड़ा सा दौड़ें, धूपें, एक्सरसाइज की तरह करें, बच्चे फुटबॉल खेलें, बैडमिंटन खेलें। अगर आपके पास वो जगह नहीं तो आपका छत है, छत नहीं तो आप अपने घर में ही एक बना लीजिए कि मैं रोज़ पाँच हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार स्टेप्स जो भी बड़े चलें तो बच्चे भी चलें।
जी।
ये एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए हमको कहीं किसी से नहीं पूछना है, ये अपने बिहेवियर में लाना है।
जी।
दूसरा, जब ऑनलाइन क्लासेस चल रही होती है तो बच्चों से मैं यही कहूँगा कि जो ऑनलाइन क्लासेस में कंसंट्रेशन आप लगातार टीवी पर स्क्रीन पर देख रहे हैं तो वो उसके साथ साथ थोड़ा अपने कॉपी में भी देखिए, अपना कॉपी में कुछ लिखिए भी, तो बराबर आई कांटेक्ट उससे कॉपी पर और आपके टीचर के साथ आपका कोऑर्डिनेशन बना रहेगा।
जी।
पेरेंट्स को भी चाहिए कि बीच बीच में जा कर के ये देखें कि क्या स्क्रीन पर क्या चल रहा है, टीचर क्या कह रही हैं, क्या मेरा बच्चा सुन रहा है या नहीं सुन रहा है, या ऐसा तो नहीं कि बच्चे ने वीडियो ऑफ करके खाली खेल रहा है।
चेक करते रहें। जी। जी।
तो कई चीज़ें हैं जो पेरेंट्स को भी देखनी पड़ेंगी।
जी। और आपके फ़ील्ड में अम, जब मानसिक और मस्तिष्क की चिकित्सा की बात करते हैं तो लंबे समय तक मोबाइल अ, पे जुड़े रहना या स्क्रीन पे जुड़े रहना, वीडियो गेम्स वगैरह खेलना, ये क्या हमारे मस्तिष्क पे कोई दुष्प्रभाव डालता है?
ये तो देखिए बहुत पुरानी एक रिसर्च पहले भी आई थी कि जो फ्रेम शिफ्ट्स होते हैं तेज़ी से, जैसे कार्टून करेक्टर्स हैं, या हम लंबे समय तक अगर टीवी पर जो ऐसे फिल्म देखें जिसमें बहुत तेज़ करेक्टर चेंज होते हैं, इससे ब्रेन में ना तरंगें उपलब्ध होती हैं जिससे मिर्गी आ सकता है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी। जी। जी।
इसको हम कहते हैं कार्टून इंड्यूस्ड या फ्रेम शिफ्ट इंड्यूस्ड एपिलेप्सी।
जी।
दूसरा, जैसे सोशली हम इनएक्टिव हो गए, केवल हम स्क्रीन से ही जुड़े रह गए, तो बच्चे का एक डिजिटल एडिक्शन हो जाता है, वो भी अच्छा नहीं है।
हम्म हम्म। जी। जी बिल्कुल।
तो जैसे अब आजकल आपने देखा होगा एक छोटी बच्ची ने एक मैसेज जम्मू कश्मीर से दिया आदरणीय प्राइम मिनिस्टर साहब को कि हम लोग छोटे बच्चे हैं, हम लोग को कम समय पढ़ाना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उसके बाद से बहुत अच्छे से उपराज्यपाल जी कश्मीर के, उन्होंने एक पूरा वो निकाला कोर्स कि अब डेढ़ घंटे ही और तीन क्लासेस ही केवल चलेंगी, ज़्यादा क्लासेस देने से बच्चों में भी परेशानी है।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
तो हम किसी का दोष नहीं दे सकते, ये समय ऐसा है कि जिसको हम लोगों को किसी तरह काटना है, अपने आप को सुरक्षित रखना है और सुरक्षित के साथ साथ हमें अपना दिल, दिमाग, मन सब चीज़ सुरक्षित रखना है।
बिल्कुल, और जीने का एक बिल्कुल नया सलीका सीखना है। बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे, आप हमारे कार्यक्रम में आए और हमें इतनी अच्छी जानकारी दी, और उम्मीद करते हैं कि जानकारियों का सिलसिला तो चलता ही रहेगा, लेकिन आपसे अब इजाज़त लेना चाहेंगे, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।